खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
सीधा अहमदाबाद आपको ले चलते हैं जहां पीएम मोदी लोगों को संबोधित कर रहे हैं।
दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बन रही इस मेट्रो से अहमदाबाद के लोगों के जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है। लाखों अहमदाबादियों को इसका लाभ होने वाला है। कल्पना कीजिए, दफ्तर जाने वाले साथियों को, यहां के उद्यमियों को, स्कूल कॉलेज जाने वाले विद्यार्थियों को कितनी राहत मिलने वाली है, समय की कितनी बचत होने वाली है। इससे अहमदाबाद में ट्रैफिक से जुड़ी समस्याओं को कम होगी ही, पर्यावरण का नुकसान भी कम होगा। और हमने और हमारा आप जानते हैं पुराना मंत्र, जिसका शिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम ही करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? नहीं, इसका मतलब क्या हुआ? नहीं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि आज जो मेट्रो का शिलान्यास किया है, तीन चार पांच साल जब भी उसका काम पूरा होगा हम मौजूद होंगे। और ये सब कैसे हो रहा है? आपके आशीर्वाद से हो रहा है। देश के अलग ही अलग हिस्सों में करीब आठ सौ किलोमीटर मेट्रो रूट पर आज काम चल रहा है। सोचिए, आने वाले समय में अर्बन ट्रांसपोर्ट कितना ज्यादा बदलने जा रहा है। साथियों, अब से कुछ देर पहले मैंने एक कॉमन मोबिलिटी कार्ड की सुविधा का भी शुभारंभ किया है, देश को अर्पण किया है। और मेरी दृष्टि से आज अहमदाबाद को तो जो मिला सो मिला, गुजरात को जो मिला सो मिला, लेकिन इस कार्यक्रम से मैं पूरे हिंदुस्तान को एक नई सौगात दे रहा हूं। और आपको भी उसकी बारीकी जान करके खुशी होगी। और ये जो रुपे कार्ड है उसी से चलने वाला काम है। इस कार्ड यात्रा कमा करते समय आपकी तमाम दिक्कतों को दूर करने जा रहा है। देश भर में लोग मेट्रो से जाते हैं, बस से जाते हैं, लोकल ट्रेन से जाते हैं, टोल का पैसा देते हैं, पार्किंग का पैसा देते हैं, भांति भांति जगह पर पैसे देने होते हैं। और इसमें आपको अक्सर बटुए से निकालकर पैसे देने होते हैं। कई बार खुले पैसे होते हैं, कई बार नहीं होते हैं।
इसमें कितनी तरह की दिक्कतें आती हैं, समय जाता है, ये भी आपको भली भांति पता है। इस दिक्कत को दूर करने के लिए ही ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन सिस्टम की व्यवस्था विकसित की गई थी। लेकिन इसमें भी एक चैलेंज ये था कि ये सिस्टम भारत को विदेश से ही मंगवाना पड़ता था। अलग अलग कंपनियों द्वारा बनाए गए सिस्टम की वजह से देश में एक इंटीग्रेटेड व्यवस्था विकसित नहीं हो पा रही थी। यानी एक शहर का कार्ड दूसरे शहर में नहीं चलता था, बेकार हो जाता था। इस चुनौती को दूर करने के लिए हमारी सरकार ने एक व्यापक स्तर पर एक टास्क फोर्स बना करके टेक्नोलॉजी की दृष्टि से एक नया अचीवमेंट करने के लिए काम शुरू किया। अनेक मंत्रालयों, अनेक विभागों को इस काम में लगाया गया, बैंकों को भी जोड़ा गया। सरकार के ने उन्हें एक ही टास्क दिया था, एक ऐसी व्यवस्था विकसित करें जो अलग अलग कार्ड बनवाने की इस दिक्कत को दूर करे और डिजिटल लेन देन को आसान बनाए। साथियों, तमाम प्रयासों के बाद अब देश में, और आपको खुशी होनी चाहिए, अब देश में one nation one card, one nation one card का सपना अब साकार हो गया है। कॉमन मोबिलिटी कार्ड से आप पैसे भी निकाल पाएंगे, शॉपिंग भी कर पाएंगे और देश भर में, सिर्फ अहमदाबाद नहीं, देश भर में किसी भी मेट्रो या ट्रांसपोर्ट के अन्य साधन में भी आपका वही रुपे कार्ड काम में आएगा। अगर मैं और आसान शब्दों में समझाऊं, तब आपके रुपे रुपे डेबिट कार्ड और मोबिलिटी कार्ड को मिलाकर एक किया जा रहा है। साथियों, इस व्यवस्था के साथ ही अब विदेशी तकनीक पर भारत की निर्भरता खत्म हो गई है। अब जो कुछ भी है वो मेड इन इंडिया।
अब भारत दुनिया के उन कुछ इने गिने देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिनके पास इस तरह की तकनीक है और जो अपने ट्रांसपोर्ट सिस्टम में वन नेशन वन कार्ड की व्यवस्था को लागू करने जा रहा है। देश के हर युवा को गर्व होगा कि हमारे नौजवानों ने अपने ही देश में बनी हुई ये तकनीक आज देश को समर्पित की है। मैं देश को और आप सभी को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। वैसे गुजरात के लिए भी ये गर्व की बात है कि यहां वडोदरा के सावली में जो मेट्रो के कोच बन रहे हैं वो अब एक्सपोर्ट भी किए जा रहे हैं। साथियों, ट्रांसपोर्ट सेक्टर को मजबूत करने के लिए आज अभी आपने देखा होगा मैं लीली झंडी से, हरी झंडी से ट्रेन को विदा कर रहा था। आज पाटन भिलड़ी नई रेल लाइन का उद्घाटन और आणंद गोधरा की रेलवे लाइन के दोहरीकरण का शिलान्यास भी किया गया है। मैं छोटा था, हर M P Patan Bhildi railway line की बात करता था। बचपन से मैं सुनता आया था, पहली बार ये काम हुआ। आप बताइए कैसे चला होगा पहले। साथियों, आज से दो दशक पहले गुजरात जिस स्थिति में था वो आज की नई पीढ़ी को शायद ही पता होगा। हालत ये थी कि राज्य के बहुत से इलाके पानी के लिए तरसते थे, इलाज के लोगों को शहर शहर भटकना होता था। चौबीस घंटे बिजली एक सपने की बात थी। ज्यादातर इलाकों में जीना इतना कठिन था कि लोग पलायन करने पर मजबूर थे। विशेषकर मेरे आदिवासी भाई बहनों को तो कोई पूछने वाला ही नहीं था। अब आज गुजरात जहां है वो गुजरात में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति के परिश्रम का परिणाम है। कुछ ही वर्षों में गुजरात के लोगों ने अपने गुजरात की तस्वीर बदल दी है।
भाइयों और बहनों, गुजरात के विकास के और ऊंचाई देने वाले गुजरात के संतुलित विकास के लिए हमारी सरकार चाहे केंद्र में हो या राज्य में है हो, हम चौतरफा विकास को काम कर रहे आगे बढ़ रहे हैं। बीते पचपन महीनों में सरकार ने उमरगांव से अंबाजी तक, यानी राज्य की पूर्व पट्टी, आदिवासी बाहुल्य इलाका, उमरगांव से जखो यानी हमारे समुद्री तट वाली तटीय इलाका, और आबू से दहानू तक, राजस्थान से महाराष्ट्र तक, ये हमारे गुजरात का मध्यपुरी पट्टी यानी केंद्रीय गुजरात की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए विकास के अनेक कार्य शुरू किए हैं और एक बड़े बड़े उसका प्लानिंग करके किया है। पूर्व में आदिवासी पट्टी, पश्चिम के छोर पर मछुआरे लोग और बीच में हमारा अहमदाबाद, बड़ौदा, पालनपुर, वापी, तापी सब। अगर मैं पहले उमरगाम से अंबाजी की बात करूं तो सरकार ने इस क्षेत्र में आदिवासी भाई बहनों के जीवन को आसान बनाने पर विशेष जोर दिया। इस क्षेत्र के सभी गांवों को ऑल वेदर कनेक्टिविटी दी जा चुकी है। यहां पानी की समस्या को दूर करने के लिए अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए की वाटर सप्लाई योजनाओं पर काम चल रहा है। नर्मदा जल पर आधारित Dahod Chhota Udepur water supply scheme हो, नर्मदा और तापी जिले के लिए पेयजल परियोजना हो, महिसागर जिले के लिए कड़ाना बांध पर आधारित वाटर सप्लाई स्कीम हो, या फिर Sankheda Pavi Jodhpur regional water supply scheme हो, इसका लाभ उमरगांव से अंबाजी बेल्ट के लाखों लोगों को मिला है। इस क्षेत्र में डेयरी उद्योग को बढ़ावा देने का प्रयास भी किया जा रहा है। साबरकांठा में इजराइल के साथ मिलकर आधुनिक एग्रीकल्चर सेंटर पर भी काम हो रहा है। साथियों, सरकार के प्रयासों की वजह से आज गुजरात की पूरी आदिवासी आबादी की सिकल सेल एनीमिया की जांच के लिए स्क्रीनिंग की जा चुकी है। इससे आदिवासी लोगों को तमाम चुनौतियों से निपटने में मदद मिल रही है। सरकार ने आदिवासी बच्चों की शिक्षा पर भी विशेष ध्यान दिया है। आप जानकर के हैरान हो जाएंगे, इतनी बड़ी बड़ी बातें करने वाले लोग, बड़े बड़े वादे करने वाले लोग गुजरात के आदिवासी क्षेत्र में एक भी तहसील में जब तक मैं मुख्यमंत्री नहीं बना तब तक एक भी ट्वेल्थ साइंस की स्कूल नहीं थी। बताइए, दो हज़ार एक तक आदिवासी पट्टी में एक भी ट्राइबल बच्चों के लिए ट्वेल्थ साइंस की स्कूल नहीं थी। आज वहां मेडिकल कॉलेज बन रही है, यूनिवर्सिटियां बन रही है।
विकास कैसे होता है, सपने कितने बड़े होते हैं और संकल्प को लेकर के कैसे सिद्धि प्राप्त की जा सकती है, गुजरात एक केस स्टडी का विषय है दोस्तों। वन बंधु कल्याण योजना के तहत सैकड़ों मॉडल आवासीय स्कूल, आश्रम स्कूल, एकलव्य स्कूल बनाए गए हैं। ग्यारह सौ से ज्यादा हॉस्टल का भी निर्माण हुआ है, जिसका लाभ दो लाख से ज्यादा आदिवासी बच्चों को मिल रहा है। इतना ही नहीं, नर्मदा जिले में तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से बिरसा मुंडा ट्राइबल यूनिवर्सिटी की भी स्थापना की गई है। सरकार द्वारा आदिवासी विद्यार्थियों के लिए स्पेशल कोच कोचिंग क्लासेस भी चलाई जा रही है। पहले आदिवासी छात्रों के लिए रिजर्व मेडिकल सीट खाली चली जाती थी, अब लगभग सभी सीटें भर रही है। दाहोद और पालनपुर में बनाए गए मेडिकल कॉलेज से इस इलाके में स्वास्थ्य सुविधा भी बहुत मजबूत हुई है। सरकार दाहोद के रेलवे वर्कशॉप के विस्तारीकरण भी काम कर रहा है। अभी आपने tv पे देखा होगा, हमारे जसवंत सिंह जी भाभोर वहां दाहोद के रेलवे यार्ड में थे और मैं यहां से उसको रिमोट से चालू कर रहा था। दाहोद रेलवे वर्कशॉप की क्षमता, दाहोद में एक परेल करके जगह है, मैं कभी उस जंगलों में काम करता था जब बहुत तीस चालीस साल पहले की बात है, ऐसा ही वीरान पड़ा था रेलवे का पूरा इलाका। हमने इसको फिर से जिंदा कर दिया और उसकी वर्कशॉप की क्षमता में चार गुना बढ़ोतरी की गई है ताकि यहां के लोगों को रोजगार मिले। अब तक वहां मालगाड़ी के सिर्फ साढ़े चार सौ वैगनों की ओवरहॉलिंग की जा सकती थी, अब इस क्षमता को साल में अठारह सौ वैगन तक पहुंचा दिया गया है। अब आप कल्पना कर सकते हैं एक दिन में छह वैगन का काम, यानी कितने लोगों को रोजगार मिलेगा। इसके अलावा सरकार पर्यटन से जुड़ी सुविधाओं को भी विकसित कर रही है। केवड़िया में statue of unity, Sardar Vallabh Bhai Patel के आज स्मारक, दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैच्यू, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी से उसकी हाइट डबल है, ये भी गुजरात कर सकता है। और उस स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के दर्शन के लिए देश भर में कितना उत्साह है, ये आप भली भांति जानते हैं। अंबाजी में भी विकास से जुड़ी अनेक परियोजनाएं जारी हैं। इसी तरह सरकार राजपीपला में ट्राइबल म्यूजियम पर भी तेजी से काम करवा रही है। भाइयों और बहनों, स्वतंत्रता के आंदोलन में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने वाले आदिवासी समूह को वो सम्मान नहीं मिला था जिसके वो हकदार थे। ट्राइबल म्यूजियम बनवाकर सरकार आदिवासियों ने आजादी के जंग में जो योगदान दिया था उसके प्रति लोगों को जागरूक करने का काम कर रही है। साथियों, गुजरात की सामुद्रिक ताकत से दुनिया भली भांति परिचित है। उमरगांव से लेकर के जखौ कच्छ में तक पूरा क्षेत्र हिंदुस्तान का सबसे लंबा समुद्री तट गुजरात के पास है। आज भी हमारी सामुद्रिक ताकत को बढ़ाता है। इस इलाके के विकास के लिए अनेक परियोजनाओं पर काम किया जा रहा है। गोगा से दहेज के बीच रोरो फेरी चलाने से लोगों के लिए आना जाना आसान हुआ है और उनके समय और पैसे की भी बचत हो रही है। सौनी योजना पर आधारित सिंचाई और पेयजल परियोजनाओं ने इस इलाके में पानी का संकट काफी हद तक कम किया है। अब सरकार ने समुद्री जल से साफ पानी निकालने की योजनाओं को भी गति दी है। जोड़िया समेत छह और जगह पर डिसैलिनेशन का काम शुरू हो रहा है। इस पूरी कोस्टल बेल्ट के विकास के लिए, यहां की कनेक्टिविटी सुधारने के लिए सरकार ने सागरमाला कार्यक्रम के तहत पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की परियोजना स्वीकृत की है। अकेले गुजरात के समुद्री तट पर पचहत्तर हजार करोड़ रुपया। सरकार ने द्वारका में मरीन पुलिस एकेडमी की भी स्थापना की है। भाइयों और बहनों, हम देश को इक्कीसवीं सदी में नई ऊंचाई पर ले जाने के साथ साथ अपनी पुरानी विरासत को संजोने का भी काम कर रहे हैं। गांधी जी के नमक सत्याग्रह को समर्पित दांडी स्मारक का अभी कुछ हफ्ते पहले ही लोकार्पण करने का मुझे सौभाग्य मिला था। और आज आज एक ऐसी चीज का शिलान्यास हो रहा है जिसकी पूरी दुनिया में गूंज होने वाली है। ये छोटी बात नहीं बता रहा हूं मैं, पूरे विश्व में सबसे पहला, हजारों साल पुराना सबसे पहला बंदर, ये गुजरात के लोथल का बंदर, पांच हजार साल पुराना बंदर। अगर दुनिया के किसी के पास ऐसी कोई जगह होती तो पूरी दुनिया को पागल करके छोड़ देता दोस्त। लेकिन अब जब मुझे भारत से सरकार में बैठ करके सेवा करने का मौका मिला है, तो आज लोथल में नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास भी किया गया है।
तो अहमदाबाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप सुन रहे थे। मेट्रो की सौगात दी अहमदाबाद को और ऐलान किया कि इस बार फिर से हम सरकार बनाएंगे। जिस योजना का हम शिलान्यास करते हैं उसका उद्घाटन भी हम ही करते हैं। मैं फिर आ रहा हूं, प्रधानमंत्री मोदी का दावा अहमदाबाद की जनता के सामने। यहां रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए ABP News.
अरे मोदी की बात मत मानो भाई, मैं नहीं कहता हूं मेरी बात मानो, कम से कम सेना पर तो अविश्वास मत करो, उनके पराक्रम पर तो दाग मत लगाओ। वो जान की बाजी लगा करके खेलता है, वो देश के लिए मर मिटने के लिए निकलता है और सफल होकर के आता है तो आपकी नींद हराम हो जा रही है। और मान लीजिए ये हमारे सेना के लोग गए थे और मान लीजिए वहां कुछ हमारी योजना के हिसाब से ना हुआ होता और कुछ उल्टा हो गया होता, तो ये लोग क्या करते क्या करते मुझे बताइए? किसका इस्तीफा मांगते? किसका इस्तीफा मांगते? क्यों भाई? मतलब राजनीति आप कर रहे हो, अब सफल हो गए तो चिल्ला रहे हैं कि मोदी ने तो आर्मी का नाम ही नहीं देना चाहिए, जय जवान जय किसान भी नहीं बोलना चाहिए। क्या देश की सेना के जवानों का गौरव करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? उनका सम्मान करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? लेकिन इनके पेट में दर्द हो रहा है। अब ये कहते हैं ये तो चुनाव वाला खेल है। जब सर्जिकल स्ट्राइक हमने पहली बार की तब कहां चुनाव था भाई? ये हमारा सिद्धांत है, हम घर में घुस के मारेंगे। कोई देश ऐसी असहाय अवस्था में नहीं रह सकता है। चालीस साल से आतंकवाद हिंदुस्तान के सीनों में गोलियां दाग रहा है जी। भारत मां की सीने में गोलियां दागी जा रही है, बम धमाके किए जा रहे हैं, निर्दोषों को मारा जा रहा है। लेकिन वोट बैंक की राजनीति में डूबे हुए लोग कदम उठाने से डरते हैं। मुझे सत्ता की कुर्सी की परवाह नहीं है, मुझे चिंता मेरे देश की है।
मुझे चिंता मेरे देश की है, मेरे देश के लोगों की सुरक्षा की है, और इसलिए मेहरबानी करके ऐसे मसलों पर राजनीति मत करो। अरे मोदी कहता है कि मैंने इतने घर बनाए, उस पर विवाद करो ना। मोदी झूठ बोल रहा है, सच बोल रहा है, सही कह रहा है, नहीं करो ना विवाद। नहीं कर रहे, सेना को लेकर के करते हैं विवाद। मैं कहता हूं मेट्रो रेल लाया, आपको कहना होगा कि चलो नहीं लाया, मोदी झूठ बोल रहा है, करो विवाद, कौन मना करता है भाई। मैं कहता हूं मेडिसिटी बनाया, आप बोलो मोदी झूठ बोल रहा है, मेडिसिटी नहीं बनाए, बोलो ना, कौन मना करता है तुम्हें? मोदी को गाली देने के लिए कोई कम जगह है क्या? पूरा मैदान खाली पड़ा है और मोदी को कोई इतराज नहीं है। सेना को क्यों गाली देते हो? देश के वीर जवानों को क्यों बदनाम करते हो? उनका मनोबल क्यों तोड़ते हो? और इसलिए भाइयों बहनों, मैंने प्रारंभ कहा था, मैं ऐसी धरती पर आया हूं जहां मैंने उस दिन लोगों को लाशें देखी है जी, घायल हुए डॉक्टरों को देखा है, खून से लथपथ नर्सों को देखा है। इसलिए मैंने कहा था मैं यहां आया हूं, खुल करके बोलूंगा। दोस्तों, जिस प्रकार से हम देश की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं और यह लड़ाई हमने छेड़ी है जी, या मान के चलिए हम देश हित में जो भी आवश्यकता होगा उसको करना हमारी प्राथमिकता रहेगी। मैं देश को विश्वास दिलाना चाहता हूं। आपने देखा होगा इस बार हमारा बजट अंतरिम बजट है, अभी पूरा बजट तो जब दोबारा आप मुझे प्रधानमंत्री बनाओगे फिर से आने वाला है, लेकिन इस अंतरिम बजट में भी हमने मिडिल क्लास के लिए अनेक महत्वपूर्ण निर्णय हमने किए हैं। पांच लाख रुपए तक का टैक्सेबल इनकम को टैक्स के दायरे से बाहर कर दिया।
तीन करोड़ से अधिक लोगों को सीधा राहत देने वाला काम किया। साथियों, बीते पांच वर्षों में हमने नए भारत की नींव रखी है, नए भारत के नए संस्कारों को गढ़ने का प्रयास किया है। राष्ट्रहित में ईमानदारी और निष्ठा के साथ हर व्यक्ति काम पर पाए कामकाज का ऐसा कल्चर विकसित करने का प्रयास किया है। आने वाले पांच वर्ष हम नए भारत की इस नींव पर वैभवशाली भारत बनाने का, एक मजबूत इमारत बनाने का मजबूत इरादा कर करके हम आगे बढ़ रहे हैं। हम सभी इसी दिशा में मिलकर के आगे बढ़ेंगे। इसी विश्वास के साथ आप सभी को आज जितनी जितनी सुविधाएं योजनाएं मिली हैं उसके लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। और आप लोगों ने जो प्यार दिखाया है उस प्यार को मेरे सर आंखों पर लेते हुए मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे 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 वंदे।
प्रधानमंत्री मोदी अहमदाबाद की रैली में आज तमाम योजनाओं का शिलान्यास किया और उसके बाद इस बात का ऐलान भी खुद ही किया कि उद्घाटन करने भी मैं ही आऊंगा। और अभी अभी जो आपने सुना वो तो बहुत ही साफ था कि इस बार घर में घुसकर जो दुश्मन है उनको मार कर आऊंगा, पाताल से भी आतंकियों को खोज कर लाऊंगा। ये बड़ी बातें जो पराक्रम दिखाया है भारतीय सेना ने, इंडियन एयरफोर्स ने अभी अभी पाकिस्तान के अंदर घुस के जो मारा है आतंकियों को, उसके बाबत अब भारतीय जनता पार्टी विपक्ष को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है। विपक्ष पर निशाना साधते हुए साफ प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि वो सेना के नाम पर सिर्फ सियासत कर रही है, सेना का पराक्रम कम करके आंक रही है।